हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher G में। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूँ deled counseling से संबंधित कुछ नई जानकारियों, जिसको आप सुन के थोड़ा रिलैक्स फील करेंगे, है ना। और उसको जब तक नहीं जानेंगे आप तब तक परेशान होते रहेंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिए ताकि पूरी चीज़ें आप समझ पाएँ और बाद में आपका ये कमेंट ना, ना आए कि ये कैसे करें, ये वो कैसे करें करके, है ना। पूरा वीडियो देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको नब्बे पंचानवे परसेंट अच्छे से समझ में आ जाएगा। बाकी जो तीन चार परसेंट में जो डाउट रहता है वो सभी को रहता है जब तक आप जो स्थल है वहाँ तक ना पहुँच पाएँ, है ना। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि पूरे जो भी प्रक्रियाएँ हुई हैं उसको मैं समझा सकूँ अच्छे से। ये वीडियो बेसिकली जो शिक्षार्थी गए थे काउंसलिंग प्रोसेस के लिए, है ना, उनके अनुभव पे ये जो वीडियो है वो बन रही है फ्रेंड्स, है ना। ये उनके लिए है जो अभी काउंसलिंग प्रोसेस में शामिल होने वाले हैं, जिनका काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी हो गई है, है ना। ये वीडियो उनके लिए नहीं है, जो अभी बचे हुए ये उनके लिए सही साबित होने वाली है ये वीडियो जो है, ठीक है। तो इसमें हम लोग बेसिकली जो बात करने वाले हैं, जो migration है, ठीक, और शपथ पत्र, इसी के ऊपर जो है मैक्सिमम जो कैंडिडेट थे उन सभी को डाउट था, है ना। तो जो काउंसलिंग करा चुके हैं उनका क्या अनुभव था उसको भी मैं आपको शेयर करने वाला हूँ और मैं बताने वाला हूँ कि migration लगेगा या नहीं लगेगा, किस स्थिति में लगने वाला है और किस स्थिति में नहीं लगने वाला है, दोनों चीज़ों के ऊपर मैं बात करने वाला हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलो शुरू करते हैं। पहला हमारा जो आ, कमेंट हमने जो जो लिखा हुआ है migration लगेगा या नहीं लगेगा, उसके ऊपर पहले बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी हम कोई काम करने जाते हैं तो सबसे पहले तो हमें डर बहुत सारा लगा रहता है कि हमें आ, कुछ कारण वजह के वजह से डिस्क्वालीफाई ना किया जाए करके, है ना। स्वाभाविक सी बात है, सभी के मन में डर रहता है। लेकिन जब आप काउंसलिंग स्थल पे जाते हैं तो बहुत सरल तरीके से फिर आपको वापस किया जाता है और बोला जाता है कि आप इस इस डॉक्यूमेंट को कंप्लीट करके वापस आइए, ऐसे करके, ठीक है। तो हम लोग वहाँ पहुँचने से पहले बहुत हड़बड़ाते हैं, लेकिन अभी जिस तरीके से जो अनुभव साझा किए हैं, जैसे संगीता साहू जी हैं बेमेतरा से, है ना, उन्होंने एक अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि सर मेरे से जो है migration नहीं लिया गया है, ठीक है। अब क्यों नहीं लिया गया है इसका कारण मैंने जब पूछा तो उन्होंने बताया कि सर मैं मतलब स्टेट से बाहर की स्टेट से बाहर पढ़ाई नहीं की हूँ, है ना। और जो अभ्यर्थी स्टेट से जो बाहर पढ़ाई की है, छत्तीसगढ़ से जो बाहर पढ़ाई की है, ये migration केवल उन्हें लगने वाला था। हमारे कॉलेज में जिस मतलब अध्ययन केंद्र में हम लोगों का काउंसलिंग हुआ, उस अध्ययन केंद्र की बात उन्होंने बताई।
साथ ही शपथ पत्र के बारे में जब हमने बात की तो उन्होंने बताया कि शपथ पत्र जो अनिवार्य रूप से दस रुपये के स्टाम्प पेपर में लगने वाला है है ना। तो अब इसके लिए आप क्या करेंगे कि जो शपथ पत्र है उसको क्या करेंगे, वो जो फॉर्मेट तो दिया हुआ है उसको ज्यों का त्यों दस रुपये के स्टाम्प में क्या करेंगे आप लोग प्रिंट करवा लेंगे, है ना। और वो थोड़ा ज़रूरी भी है, थोड़ा नहीं ज़रूरी ही है। अगर आप दस रुपये के स्टाम्प में नहीं करवाते हैं, उसको वैसे ही निकलवा के ले जाएंगे तो हो सकता है आपको फिर वापसी का रास्ता दिखाए, दिखा दिया जाए वहाँ से, है ना। और migration की बात करें फ्रेंड्स तो migration और किनको नहीं लगने वाली है, तो जिन्होंने जो अनुभव साझा किए उनके अनुसार जिन्होंने सुंदरलाल शर्मा से अपना ग्रेजुएशन पूरा किया है, है ना, जिन्होंने अपने सुंदरलाल शर्मा विश्वविद्यालय से अपना ग्रेजुएशन है, पीजी है, किसी भी प्रकार का जो डिग्री डिप्लोमा वहाँ से जैसे उन्होंने कर रखा है, है ना, और अभी वो डीएलएड के लिए जैसे फॉर्म फिलअप किए हैं तो उन अभ्यर्थियों को भी migration से क्या किया गया है, बचाया गया है, कह दो उनको migration की आवश्यकता नहीं पड़ी। ठीक है, एक हमारे ही मतलब ग्रुप से जुड़े हुए अभ्यर्थी, उन्होंने अपना अनुभव साझा किया है कि वो शंकराचार्य कॉलेज गए थे और वहाँ से उनको बढ़िया सा उनके साथ कोऑपरेशन किया गया और उनको बढ़िया सहयोग किया गया, भीड़ भी कम थी और उनका मतलब बहुत कम समय में उनका काउंसलिंग प्रक्रिया जो है वो पूरा कर लिया गया था, है ना। तो migration देखो फ्रेंड्स, बेसिकली जैसे आप ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, है ना, और यदि आपको migration मिल जा रहा है तो आप बनवा लीजिए। ग्रेजुएशन हो गया आपका तो भी बनवा लीजिए, पीजी हो गया तो भी बनवा सकते हैं, बीएड कर चुके हैं तो भी बनवा सकते हैं। अब इसमें अनिवार्य है ऐसा नहीं है, ठीक। अगर आपसे migration नहीं बन पा रहा है तो आप एक migration के नाम से ही शपथ पत्र बनवाएंगे। अब वो शपथ पत्र किसके नाम से होगा, प्रति कुल सचिव करके आप लोग क्या करवाएंगे, जो जैसे हम लोग कोई एप्लीकेशन लिखते हैं तो जिस मुख्यालय के लिए लिखना होता है उसका नाम पहले संबोधन के रूप में हम लोग लिखते हैं ना, तो प्रति कुल सचिव महोदय पंडित सुंदरलाल शर्मा विश्वविद्यालय, ऐसे करके विषय में डाल दीजिएगा कि migration मैं रेगुलर अभी अध्ययन कर रहा हूँ और मेरा migration जो है उस में जमा हो गई है, तो मैं migration जमा नहीं कर पा रहा हूँ। जब भी मेरा वो जो कोर्स है कंप्लीट हो जाता है रेगुलर कोर्स, उसके बाद मैं migration को ज़रूर जमा करूँगा, आवश्यक रूप से जमा करूँगा। ऐसे करके आप उसमें डिटेल डाल के जो है अपना एक शपथ पत्र बनवा लीजिएगा तो भी उसको मान्य करेंगे, ठीक है। और बहुत सारे जगह में अलग-अलग रूल बोला गया है फ्रेंड्स, है ना, तो सभी जगह का अपना अपना अलग रूल है, है ना।
किन्हीं मतलब किसी कॉलेज में बहुत अच्छे से कोऑपरेट किया गया है, किसी कॉलेज में शायद ये ये देखने को मिला हो कि उनको आ, थोड़ा अच्छे से उनसे पेश नहीं आया होगा, नहीं आए होंगे, ऐसा भी हो सकता है है ना। तो migration के लिए आप ज़्यादा हड़बड़ाइए मत, नहीं है तो एक शपथ पत्र ज़रूर बनवा लीजिएगा और उससे भी आपका काम जो है वो चल जाएगा। रही बात अनुभव की फ्रेंड्स, है ना, तो अनुभव के लिए क्या करेंगे, तो अनुभव के लिए जैसे एक और अनुभव साझा किया गया है कि यदि मैं पहले से ही किसी स्कूल में पढ़ा रहा हूँ, है ना, और लगातार उसी स्कूल में दो साल से अधिक समय से पढ़ा ही रहा हूँ, तो फिर मेरे को जो है वो केवल एक ही प्रारूप लगेगा, ऐसा कुछ कॉलेजों में हुआ हुआ है, ठीक है। यदि मैं कोई भी विद्यालय में दो वर्ष से अधिक समय तक पढ़ाते आ रहा हूँ तो मेरे को केवल एक ही जो है प्रारूप जमा करना पड़ेगा, वो भी वर्तमान में कार्यरत वाला, ठीक है। ऐसा करके मतलब कुछ लोगों ने अनुभव जो है वो साझा किया हुआ है। और मैं ये कहता हूँ फ्रेंड्स, भले ही आपको एक ही तो प्रारूप आपको एक्स्ट्रा लेके जाना है, है ना, तो दोनों प्रारूप को आप बढ़िया से भरवा के लेके जाइएगा। अगर आपसे दो प्रति नहीं मांगा जाता है, दोनों प्रारूप को नहीं मांगा जाता है, तो आप एक प्रारूप को जमा करके आप अपने दूसरे प्रारूप को अपने पास रख लीजिएगा, है ना। बहुत वजनी चीज़ नहीं है और बहुत दिक्कत में बनती है ये भी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो जैसे बन जा रही है तो सहूलियत के हिसाब से उसको भी अपने साथ रख के ज़रूर जाइएगा। बाकी सारे दस्तावेज़ों के बारे में आप सभी को पता है कि क्या-क्या लेके जाना है ना, उसके ऊपर मैं डिटेल में और नहीं जाऊँगा, ठीक है। बहुत सारा वीडियो वैसे भी मैंने बना दिया है, है ना। आ, मैंने कोशिश किया कि आप सभी लोगों का कमेंट जो आया था उसके ऊपर मैंने आ, सही सही वीडियो बनाया हुआ है, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। फिर भी कहीं पे कोई चूक हुई होगी तो थोड़ा सा आप लोग उसके तरफ भी मेरे को ध्यान आकर्षण जरूर करवाइएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो। मैं थोड़ा सा उसको जो स्टाम्प पेपर में बना हुआ है शपथ पत्र, उसको तुम आप लोगों को जो है वो दिखा देता हूँ। उसके बाद आप लोग थोड़ा अच्छे से आ, करवा लीजिएगा उसी को प्रिंट, ठीक है। ये देखिए, जैसे ये दस रुपये का स्टाम्प है, आप लोग देख रहे होंगे, है ना। और इसमें संगीता साहू जी ने देखो अपना जो है अनुभव साझा किया हुआ है, ठीक है। उसके उसी के अकॉर्डिंग देखो यहाँ पे अनुक्रमांक वगैरह फिर डलवाना पड़ेगा पूरा। ये तो लिखा हुआ है, केवल आपको उसमें प्रिंट करवाना है, ठीक। मैं इसको थोड़ा स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको शपथ पत्र बनवाना होगा दस रुपये के स्टाम्प में। ये ध्यान रखिएगा, ये जो शपथ पत्र है वो आ, आपका जो शपथ पत्र मांगा गया उसका है, है ना। और ये migration के लिए शपथ पत्र नहीं है फ्रेंड्स। migration में भी ऐसी आपको दस रुपये के स्टाम्प में, ऐसी दस रुपये के स्टाम्प में जो मैं बोला हूँ प्रतिकूल सचिव के नाम से विषय डालते हुए, है ना, सारे विवरण को आप लोग उसमें डाल के उस उसको शपथ पत्र जरूर बनवा लीजिएगा, ठीक है। एक शपथ पत्र मेरे पास और आया है, थोड़ा उसको भी दिखा देता हूँ।
एक शपथ पत्र मेरे पास ये आया हुआ है, तो थोड़ा सा मेरे को ना यहाँ पे स्पष्ट रूप से मेंशन किया गया था कि दस रुपये के स्टाम्प में नोटरी करा कर ही शपथ पत्र देवें करके, है ना। तो यहाँ पे नोटरी वोटरी तो सब हो गया है, है ना, लेकिन दस रुपये का जो स्टाम्प है वो नहीं है। हालांकि यहाँ पे जो रसीद लगी हुई है ये भी वैलिड रहती है, लेकिन फिर भी मैं इसके बारे में ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, तो थोड़ा सा आप लोग कोशिश करिएगा कि दस रुपये के स्टाम्प में ही आप क्या करवाएं, आ, जो है अपना शपथ पत्र जो है वो बनवाएं फ्रेंड्स, ठीक है। ये सख्ती से बनवाया गया है, तो थोड़ा सा आप लोग दस रुपये के स्टाम्प में ही अपना जो शपथ पत्र है वो बनवाने की कोशिश करिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। देखो जैसे मैंने जो ऊपर बताया है उसको यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना, किस, आ, किसी ने अपना अनुभव साझा किया है। मेरे को migration नहीं लगा क्योंकि मैं 2022 में सुंदरलाल शर्मा से ही ग्रेजुएशन किया था और migration नहीं निकला था, नहीं निकाला था, है ना। तो एक एप्लीकेशन बस लिखना पड़ा कि मेरा ग्रेजुएशन आपके यूनिवर्सिटी से हुआ है और मेरा migration मैं नहीं लिया हूँ और यूनिवर्सिटी में जमा है, ऐसा करके इन्होंने क्या है शपथ पत्र अपना एक एप्लीकेशन बना के दिया है ना। और यहाँ पे एक फ़नी कमेंट आया कि बट बहुत कोऑपरेटिव स्टाफ थे, डीडी बनवाने के लिए बाइक भी जुगाड़ कर दिए थे मेरे लिए, है ना। तो थोड़ा सा आप लोग आ, अच्छे से काउंसलिंग को ज़रूर पूरी तरीके से अच्छे से करवाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए कंप्लीट जानकारी। आगे कोई भी और जानकारी अच्छे से मिलती है तो ज़रूर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा फ्रेंड्स, है ना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल the teacher G के साथ। धन्यवाद।